सबस्वाकता आपका अपनी चनल में डीजी में फ्रेंट्स आज बात करते ही यूपी के गॉर्मेंट कॉलेज के लास्ट टीर के कट आफ की मैंने सेकेंड राउंड को कट आफ लिया है सारे कट आफ आगे दिये गए हैं आप देख सकते हैं नमबर 3 पे GSVM कानपूर नमबर 4 पे आपका अलावाद का कॉलेज है और नमबर 5 पे मेरट है नमबर 6 पे ग्रेटर नोड़ा को बच्चों ने आगरा और गोरकपूर से पहले लिया था जबकि ये कॉलेज इनके बाद ओपन हुगा इसके बाद आप देख सकते हैं कि गोरकपूर लिया गया था और उसके बाद जहासी लिया गया था OBC, SC, ST का कटाओ दिया गया है इसके बाद 18 नमबर के बाद आप देख सकते हैं 19, 20, 21, 22 लास्ट येर वाइस कॉलेज काउंसलिंग में थे फिरोजाबाद, सहजापूर, बस्ती और बहराईज तो लास्ट जो कॉलेज था आपका बहराईज वो 607 पे क्लोज हो गया था जन्रल के लिए OBC के लिए 605 पे क्लोज हो गया था इसके बाद आप देख सकते हैं कि ST के लिए 453, ST के लिए 256, 265 पे क्लोज हो गया था ये कट आफ लास्ट येर का रहा था इस बार आप एक खास चीज देख रहे हैं कि जो 15% सीट है वो आल इंडिया कोटे से स्टेट को वापस नहीं करी जाएगी उनमें जो भी सीट बच जाती थी पहले वापस हो जाती थी अब नहीं गया उसका कितना फर्क पड़ेगा ये इस बार देखने वाली बात है इतना तो सभी लोगों को पता है कि ये कट आफ तो इंक्रीज होगा यूपी में नए नौ सरकारी मेडिकल कॉलेज ओपन हुए हैं उसका फर्क भी यहाँ पे जरूर देखेगा तो जो 15% सीट रिटर्न होते थे जो बच्चते थे उसमें से उ पास्ट येर 607 पे मिला था इस बार कॉलेज जर्नल को 599 पे भी मिल सकता है 598 पे भी मिल सकता है ये चीज आपको देखने को मिलेगी जो सीटें वहाँ से बापस नहीं आई हैं उसके बाद भी आपको अगर माक्स के अगार्डिंग बात करें तो वन माक्स मैक्सिमम माक्स क ज्यादा नुकसान आपका नहीं होने वाला है तो यती फ्रेंट्स छोटी सी जानकारी यूपी के बारे में बाकी जब भी काउंसलिंग स्टार्ट होगी वैसे आपको पूरी जानकारी दुबारा से एक बार फिर देजी जाएगी आपनों का बहुत बहुत धन्यवाद कि मतीसा में तेने के लिए